दिल्ली विश्वविद्यालय के जो है स्कूल ऑफ लर्निंग के जो है माइग्रेशन सिस्टम को लेकर आज जो हम चर्चा करने वाले हैं कि आखिर कौन से एसओएल के छात्र जो है माइग्रेट करके जो है डीयू के रेगुलर कॉलेज में जो है एडमिशन ले सकते हैं। साथ में इसको लेकर जो है एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया क्या है, साथ में जो है माइग्रेशन फॉर्म जो है आपको कैसे फिलअप करना है, इसकी लास्ट डेट क्या है, तो पूरी डिटेल में आज जो हम इसी के ऊपर हम चर्चा करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके का बटन दबा लीजिएगा ताकि DU SOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों दिल्ली विश्वविद्यालय के जो है स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग में से जो भी छात्र जो है माइग्रेट करना चाहते हैं तो इसी को लेकर जो है अभी जो है इसका फॉर्म जो है जारी है। तो जो भी छात्र माइग्रेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो ये बता देता हूँ कि कौन से छात्र जो है एसओएल से जो है माइग्रेट कर सकते हैं। तो दोस्तों एसओएल के जो थर्ड सेमेस्टर में जाने वाले छात्र हैं वो जो है यहाँ से माइग्रेट करके डीयू के किसी भी रेगुलर कॉलेज में जिन्हें उनमें एडमिशन मिल रहा है तो वहाँ पे जो है वो माइग्रेट करके जो है जा सकते हैं। तो इसी को लेके जो है आपको सबसे पहले तो एक जो है जिस कॉलेज में आपको माइग्रेट करना है वहाँ पे पता करना है कि वहाँ पे सीट खाली है उन कोर्सेज़ में या फिर जो है नहीं है। अगर खाली है तो वहाँ पे आप जो है माइग्रेट कर सकते हो। माइग्रेट करने के लिए वहाँ से आप जो है कॉलेज का एक कॉलेज से जो है एनओसी एक जो है फॉर्म होता है माइग्रेशन का, वो जो है आपको लाके एसओएल में जो है जमा करना होगा। अगर वो कॉलेज जो है अलाउड कर रहा है तो आपको जो है एसओएल से भी जो है अप्रूवल लेना होगा और फिर यहाँ से आप जब लेके जाओगे तो आपको जो है सारा फीस जमा करना होगा और उसके बाद जो है आपका माइग्रेशन जो है हो जाएगा। बाकी जो माइग्रेशन की जो लास्ट डेट है वो 21 सितंबर तक है। तो जो भी छात्र एसओएल से माइग्रेट करके रेगुलर कॉलेज में जाना चाहते हैं तो वो जो है अपने माइग्रेशन फॉर्म को जो है फिलअप कर सकते हैं। तो माइग्रेशन फॉर्म जो है आपको कॉलेज से ही मिलेगा, यानी कि जिस कॉलेज में आपको जो है माइग्रेट करना है। जैसे अगर आप एसओएल में पढ़ रहे हैं लेकिन आपको जो है हिंदू कॉलेज में जो है एडमिशन मिल रहा है, मान लेते हैं कि बीए प्रोग्राम में एग्जाम्पल के थ्रू अगर आपको बीए प्रोग्राम में जो है थर्ड सेमेस्टर में जो है हिंदू कॉलेज में एडमिशन मिल रहा है तो आपको जो है सबसे पहले तो जो है कॉलेज यानी कि हिंदू कॉलेज और उनके प्रिंसिपल से जो है आपको जो है ये परमिशन लेना होगा कि आपको जो है वो माइग्रेशन के लिए अलाउड कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। अगर वो अलाउड कर रहे हैं तो आपको जो है वहाँ से जो है एक फॉर्म मिलेगा और वो फॉर्म ला के आपको जो है एसओएल में जो है प्रिंसिपल के सामने जो है जमा करना होगा या फिर जो है एसओएल में जमा करना होगा। उसके बाद जो है एसओएल प्रशासन जो है उस पर जो है आपका अप्रूवल कर देंगे। उसके बाद जो है आप अपना जो है नाम वहाँ पे माइग्रेट करके जो है हिंदू कॉलेज में जो है लिखवा सकते हो। इसकी आपको जो है फ़ीस जमा करना होगा और फिर जो है आपका यहाँ पे जो है एडमिशन प्रोसेस जो है हो जाएगा। तो इसी प्रकार से जो है आपका जो है माइग्रेशन सिस्टम है। तो जो भी छात्र हैं, चाहे वो रेगुलर कॉलेज के ही छात्र क्यों ना हो, वो भी जो है अभी तक जो है अपना माइग्रेशन करवाना चाहते हैं रेगुलर से एसओएल में, तो वो भी जो है करवा सकते हैं। तो 21 सितंबर जो है इसकी लास्ट डेट है, तो ज़रूर इसका डेट जो है ध्यान रखें और अपना जो है माइग्रेशन से जो है आपको जो है माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो है अपने कॉलेज से अप्रूवल लेके आना होगा और उसके बाद जो है एसओएल में जमा करना होगा। फिर जो है आपका माइग्रेशन जो है अप्रूव कर दिया जाएगा, फिर जो है आपका एडमिशन जो है हो जाएगा। बाकी इससे रिलेटेड और भी कोई जानकारी चाहते हैं या फिर जो है कोई कन्फ्यूजन है तो डायरेक्ट आप हमें Instagram पे फॉलो करके कभी भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद।